हेलो दोस्तों, स्वागत है एजुकेशन यूट्यूब चैनल में। आज इस क्लास में रेलवे के महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन करने वाले हैं जो रेलवे के एग्जाम में पूछे गए हैं। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। चलिए शुरू करते हैं प्रथम प्रश्न से। ध्वनि दबाव स्तर की इकाई डीबीए को किस रूप में परिभाषित किया जाता है? तो इसे मापे गए और संदर्भ ध्वनि दबाव स्तरों का लघु गणक पैमाने में अनुपात में परिभाषित करते हैं, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, किसके अनुसार शोर का स्तर दूरी के साथ कम होता जाता है? तो कौन है दोस्तों? यह है व्युत्क्रम वर्ग का नियम, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, एक स्रोत से पानी के भीतर ध्वनि की तरंगें उत्पन्न होती है। तरंगें पानी के माध्यम में चलती है और इसका कुछ हिस्सा हवा में प्रसारित होता है। निम्नलिखित कथनों में से कौन आवृत्ति एफ और तरंगदैर्ध्य लैम्डा बारे में सही है जब ध्वनि तरंगें पानी से हवा में जाती है? तो कौन सही है दोस्तों? यह है एफ अपरिवर्तित ही रहता है लेकिन लैम्डा कम हो जाता है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, ध्वनि की तीव्रता और कोमलता किससे मापी जाती है? तो यह आयाम से मापी जाती है। 10 डेसिबल का शोर स्तर 1 डेसिबल के शोर स्तर की तुलना में कितने गुना अधिक शक्तिशाली है? तो यह 10 गुना अधिक शक्तिशाली है। अगला प्रश्न, एक अनुदैर्ध्य ध्वनि तरंगे में माध्यम के कण चलते हैं, तो क्या चलते हैं दोस्तों? उनकी स्थिरता की स्थिति में एक ऐसी दिशा में जो कि विक्षोभ के बढ़ने के समानांतर हो, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, निम्न में से किसमें ध्वनि की गति अधिकतम होती है? तो ध्वनि की गति लकड़ी में अधिकतम होती है।
भारित पैमाने पर इनमें से किन आवृत्तियों की ध्वनियों को कवर किया जाता है? तो इसमें 800 टू 3000 हर्ट्ज तक की ध्वनि स्तर को कवर किया जाता है। जब ध्वनि तरंग एक माध्यम में चलती है तो यह सृजित करती है कि वैकल्पिक रूप से संकोचन और विस्तारीकरण, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, चमगादड़ रात में भी उड़ सकते हैं क्योंकि वे अल्ट्रासोनिक तरंगें पैदा करते हैं, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, 707 हर्ट्ज और 1414 हर्ट्ज की विच्छेदन आवृत्तियां एक ऑक्टेव बैंड को परिभाषित करती हैं जिसकी बैंड केंद्र आवृत्ति है। तो ये क्या है दोस्तों? 1000 हर्ट्ज और 1000 हर्ट्ज ऑक्टेव बैंड के रूप में संदर्भित किया जाएगा, ऑप्शन बी। संकेत का ध्वनि में अधिकतम अनुपात किसमें होता है? तो यह पीपीएम में होता है। डेसिबल स्केल उपयोगी होता है जब वोल्टेज मापता समय डायस कवर किया जाता है तो व्यापक आवृत्ति का अनुपात, ऑप्शन ए। दिन के समय में वाणिज्यिक क्षेत्र के लिए निर्धारित अनुमत शोर स्तर है, तो इसका अनुमत शोर स्तर पैंसठ डीबी है, डेसिबल है। अगला प्रश्न, डीसी आपूर्ति की आवृत्ति डैश होती है, तो इसकी आवृत्ति शून्य होती है। दिन के समय में आवासीय क्षेत्र के लिए निर्धारित अनुमत शोर स्तर डैश है, तो इसका अनुमत शोर स्तर पैंसठ बीबीए है। अगला प्रश्न, दोनों सिरों पर खुला एक आर्गन पाइप एफ जीरो आवृत्ति पर अनुवाद करके लिए बनाया गया है। जब पाइप का एक सिरा बंद कर दिया जाता है तो यह पाया जाता है कि यह एफ सी आवृत्ति का अनुवाद करता है। यदि दोनों अनुवाद पहले लयबद्ध हो तो एफ जीरो और एफ सी के बीच इनमें से कौन सा संबंध सही है? इसका सही संबंध है एफ ओ बराबर two F C, option C.
मशीन ए और मशीन बी बराबर शोर स्तर यानी प्रत्येक 60 डीबीए पैदा करती है, तो इन दोनों के शोर स्तर का योग क्या है? इसका शोर स्तर का योग है तिरसठ डेसिबल। जब मापित एवं मानक संदर्भ दबाव स्तर समान हो जाते हैं तो अब ध्वनि दबाव स्तर किसके समान है? तो यह जीरो डेसिबल के समान है। शोर स्तर के संख्याकीय वितरण में पांचों शोर का स्तर किसके द्वारा दर्शाया जाता है? तो इसका एल बराबर, सॉरी दोस्तों, एल नाइनटीन के द्वारा दर्शाया जाता है, एल नब्बे के द्वारा दर्शाया जाता है। अगला प्रश्न, आवासीय बस्तियों में और उनके निकट में किस स्तर के शोर को स्वीकृत योग्य माना जाता है? तो यह पचास डेसिबल तक, ऑप्शन बी। यदि शोर के स्तर का संख्याकीय वितरण L one, L ten, L fifteen और एल नाइनटीन के संदर्भ में दिया गया है, समकक्ष शोर स्तर पर एल क्यू का अनुपात किस रूप में लगाया जा सकता है? तो इसका अनुपात एल क्यू बराबर L fifteen plus L ten minus L nineteen का हो पावर टू बटा सिक्सटी, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, यदि किसी ध्वनि तरंग का आवर्तकाल पॉइंट जीरो टू सेकेंड है तो इसकी आवृत्ति क्या है? तो इसकी आवृत्ति पचास हर्ट्ज है। ध्वनि तरंग की घाटी को क्या कहा जाता है? इस घाटी को गर्त कहा जाता है। ध्वनि किसी माध्यम में डायस रूप में संचारित होती है तो यह संपीड़नों एवं विरलों की श्रृंखला में संचारित होती है। अगला प्रश्न, किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति भी और आवर्तकाल टी के बीच का क्या संबंध है? तो इसका संबंध है v बराबर वन बाई टी। यदि किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति पचास हर्ट्ज है तो इसका आवर्तकाल ज्ञात कीजिए, तो इसका आवर्तकाल जीरो पॉइंट जीरो टू सेकेंड है, ऑप्शन ए। काटी अंग का संबंध डैश से है, तो इसका संबंध सुनने से है।
निम्नलिखित में से कौन सा संगीत वाद्य यंत्र ध्वनि को सभी दिशाओं में फैलाए बिना किसी विशेष दिशाओं में भेजने के लिए डिजाइन किया गया है? तो यह तुरही है। अगला प्रश्न, सभागार में अवांछनीय अत्यधिक प्रतिध्वनियों को रोकने के लिए छत और दीवारों को किस सामग्री से ढका जाता है? तो यह ध्वनि शोषक से ढका जाता है। अगला प्रश्न, एक ध्वनि तरंग की आवृत्ति 200 हर्ट्ज है और इसकी तरंगदैर्ध्य 2 मीटर है, तो ध्वनि तरंग की चाल ज्ञात कीजिए। तो ध्वनि तरंग की चाल 400 मीटर प्रति सेकंड है। अगला प्रश्न, चंद्रमा पर आवाज क्यों नहीं सुनी जा सकती है? तो चंद्रमा का कोई वायुमंडल नहीं है और ध्वनि बिना माध्यम के यात्रा नहीं कर सकती है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, एक बड़े हॉल की दीवारों से ध्वनि के बार बार परावर्तन को क्या कहा जाता है जिसके परिणाम स्वरूप ध्वनि की अनुभूति बनी रहती है? तो यह प्रतिध्वनि, ऑप्शन बी। अल्ट्रासाउंड की आवृत्ति रेंज क्या है? इसका आवृत्ति रेंज 20 किलो हर्ट्ज से अधिक। ध्वनि की इनमें से कौन सी विशेषता हमें समान पिच और तीव्रता वाली ध्वनियों को अलग करने में सक्षम बनाती है? तो वह है ध्वनि की विशेषता या गुण। कौन सा उपकरण विद्युत संकेतों को ध्वनि में परिवर्तित करता है? तो कौन है दोस्तों? लाउड स्पीकर। निम्नलिखित में से किस माध्यम में ध्वनि किसी विशेष तापमान पर सबसे तेज यात्रा करती है? तो सबसे तेज यात्रा लोहा में करती है। ऑडिटोरी डाई से संबंधित है तो यह सुनने से संबंधित है। मानव कान ध्वनि की श्रव्य आवृत्तियों को विद्युत संकेतों में परिवर्तित करता है जो डायस के माध्यम से मस्तिष्क में आ जाते हैं। तो क्या होगा दोस्तों? यह श्रवण तंत्रिका के माध्यम से मस्तिष्क में जाता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिध्वनि को कम करने के लिए प्रयुक्त ध्वनि शोषक सामग्री का एक उदाहरण है? तो कौन है? संपीड़ित फाइबर बोर्ड, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी एकल आवृत्ति की ध्वनि है? तो कौन है दोस्तों? सुर है।
अगला प्रश्न, एक सोनार में समुद्र जल से संचारित ध्वनि की चाल भी पराश्रव्य सिग्नल के संचरण एवं प्राप्ति के बीच के समय अंतराल टी और पराश्रव्य ध्वनि द्वारा तय की गई कुल दूरी टू डी के बीच का क्या संबंध है? तो इसका संबंध है two D is equal to V Guna T है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे सोनार की मदद से मापा जाता है? तो पानी के अंदर मौजूद वस्तुओं की दूरी, दिशा और गति को मापा जाता है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा किसी ध्वनि तरंग के प्रति इकाई समय में किए गए दोलनों की संख्या है? तो कौन है? आवृत्ति। कान का कौन सा भाग ध्वनि कंपनों को विद्युत संकेतों में बदलता है? तो वह है कॉक्लिया। जब ध्वनि ठोस सतह से टकराती है तो क्या होगा? ध्वनि अवशोषित और परिवर्तित हो जाती है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति 2000 हर्ट्ज है और उसकी तरंगदैर्ध्य 0.2 मीटर है, तो ध्वनि तरंग की चाल ज्ञात करें। तो ध्वनि तरंग की चाल 400 मीटर प्रति सेकंड है। बाह्य कर्ण किसे कहते हैं? तो बाह्य कर्ण कर्णपाली को कहते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किन पुर्जों को अल्ट्रासाउंड का उपयोग करके साफ किया जाता है? तो कौन है दोस्तों? कठिन पहुंच वाले पुर्जे, ऑप्शन बी। प्रति सेकेंड इकाई क्षेत्र से गुजरने वाली ध्वनि ऊर्जा की मात्रा को क्या कहा जाता है? तो इस मात्रा को तीव्रता कहा जाता है, ऑप्शन सी। भूकंप मुख्य आघात तरंगों से पहले डायस तरंगें उत्पन्न करता है जो कुछ जानवरों को सचेत करती है। तो कौन है? अपश्रव्य। एक ध्वनि तरंग की आवृत्ति 25 हर्ट्ज है और इसकी तरंगदैर्ध्य 4 मीटर है, तो 200 मीटर की दूरी तय करने में ध्वनि तरंग क्या ध्वनि तरंग द्वारा कितना समय लगेगा? तो इसमें 2 सेकंड का समय लगेगा। निम्नलिखित माध्यमों ठोस, द्रव और गैस को उनसे संचारित ध्वनि की चाल के अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें। तो व्यवस्थित करना है दोस्तों ठोस, द्रव, गैस, ऑप्शन बी।
अगला प्रश्न, अपश्रव्य तरंगों की आवृत्ति प्रयास कितनी होती है? तो इसकी आवृत्ति प्रयास 20 हर्ट्ज से कम होती है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, ध्वनि की चाल माध्यम के किन गुणों पर निर्भर करती है? तो यह माध्यम की प्रकृति और तापमान दोनों पर निर्भर करती है। श्रवण यंत्र में मौजूद मुख्य उपकरण कौन से हैं? तो इसमें माइक्रोफोन, एम्पलीफायर और स्पीकर हैं, ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से कौन से जीव पराध्वनिक सीमा में ध्वनि उत्सर्जन नहीं कर पाते हैं? तो कौन नहीं कर पाते हैं दोस्तों? मानव, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, ध्वनि की तीव्रता अथवा मंदन का इसके डैश द्वारा निर्धारित किया जाता है? तो यह आयाम के द्वारा निर्धारित किया जाता है। ध्वनि की तीव्रता अथवा मंदन का इसके डैश द्वारा निर्धारित किया जाता है, तो इसका निर्धारित आयाम के द्वारा किया जाता है। ध्वनि की गुणवत्ता किसके डैश द्वारा निर्धारित की जाती है? तो ध्वनि की गुणवत्ता इसके फ्रीक्वेंसी के द्वारा निर्धारित की जाती है। ध्वनि डैश में नहीं गुजर सकती है, तो ध्वनि निर्वात में नहीं गुजरती है। पुनरावर्ती परावर्तन के कारण ध्वनि की प्रबलता डैश कहलाती है, तो ध्वनि की प्रबलता अनुकंपन कहलाती है। अगला प्रश्न, एकल आवृत्ति की ध्वनि डैश कहलाती है, तो यह टोन कहलाती है। दोस्तों, अब हम ध्वनि तरंग के विशेष गुण से संबंधित रेलवे में पूछे गए प्रश्नों का एमसीक्यू करने जा रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं प्रथम प्रश्न से। पानी के अंदर की वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो इसको सोनार का उपयोग किया जाता है। प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है साबित करती हुई एकमात्र घटना कौन सी है? तो वह ध्रुवीकरण है। इकोकार्डियोग्राम अधिक नजदीकी से किससे संबंधित है? तो यह डॉपलर इफेक्ट से संबंधित है। ध्वनि हवा में 333 मीटर प्रति सेकंड की चाल से यात्रा करती है। इस प्रकार एक सेकंड में 333 मीटर की दूरी किसके द्वारा तय की जाती है? तो यह स्रोत के द्वारा तय की जाती है।
स्पष्ट गूंज सुनने के लिए मूल ध्वनि और प्रतिध्वनि के बीच का समय अंतराल कम से कम कितना होना चाहिए? तो इसका समय अंतराल पॉइंट वन सेकेंड का होना चाहिए। किसी एकल आवृत्ति की आवाज़ को क्या कहा जाता है? इस आवाज़ को टोन कहते हैं। ध्वनि निम्न में से क्या एक है? तो ध्वनि यांत्रिक लहरें हैं। मनुष्यों के लिए श्रव्य ध्वनि की आवृत्ति की रेंज कितनी होती है? तो आवृत्ति की रेंज 16 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज होती है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, दिए गए वेग पर किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति बढ़ाए जाए तो इसके तरंगदैर्ध्य पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसके तरंगदैर्ध्य पर इसकी तरंगदैर्ध्य से कमी आ जाएगी, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा प्राध्वनिक तरंगों का औद्योगिक अनुप्रयोग नहीं है? तो कौन नहीं है? किसी पौधे के शरीर से कीटनाशकों का पराश्रव्य तरीके से हटाना, ऑप्शन बी। अलग अलग प्रतिध्वनियों को सुनने के लिए ध्वनि के स्रोतों से अवरोध की न्यूनतम दूरी डैश होनी चाहिए। तो कितनी होनी चाहिए दोस्तों? 17.2 मीटर होनी चाहिए, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, रेडियो द्वारा उत्पादित ध्वनि डैश से बढ़ती है, तो यह आयाम से बढ़ती है। ध्वनि का प्रसारण केवल तभी संभव है जब डैश हो, तो क्या हो? माध्यम हो। ध्वनि निम्नलिखित में से किस माध्यम में सबसे तेज यात्रा करती है? तो ध्वनि ठोस पदार्थ में सबसे तेज मात्रा में यात्रा करती है। 25 सेल्सियस पर विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही या गलत है? तो कौन कथन सही या गलत है दोस्तों? ऑक्सीजन गैस में ध्वनि की चाल 316 मीटर प्रति सेकंड होती है, कथन सत्य है। जल में ध्वनि की चाल चौदह सौ अंठानवे मीटर प्रति सेकंड होती है, यह भी सत्य है। एक और दो दोनों सत्य हैं। अगला प्रश्न, 25 सेल्सियस पर विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य या असत्य हैं? तो कौन है दोस्तों? जल में ध्वनि की चाल 1531 मीटर प्रति सेकंड होती है, ये भी सत्य है। हवा में ध्वनि की चाल 46 किलोमीटर प्रति सेकंड होती है, कथन दो गलत है, केवल एक कथन ही सत्य है, ऑप्शन ए।
ध्वनि प्रदूषण डायस में मापा जाता है तो यह डेसिबल में मापा जाता है। जब किसी वस्तु की चाल ध्वनि की चाल से अधिक हो जाती है तो इसकी चाल को क्या कहा जाता है? तो इसकी चाल को सुपरसोनिक कहा जाता है। ध्वनि की आवृत्ति एन तरंगदैर्ध्य लैम्डा और चाल भी के बीच का क्या संबंध है? इसका संबंध है v equal to lambda into N. अगला प्रश्न, एक ध्वनि तरंग की आवृत्ति 50 हर्ट्ज है और इसकी तरंगदैर्ध्य 4 मीटर है तो ध्वनि तरंग की चाल कितनी होगी? तो इसकी चाल 200 मीटर प्रति सेकंड होगी। जब ध्वनि उत्पन्न करने वाला स्रोत ध्वनि से अधिक चाल से गति करता है तो हवा में आघात तरंगें उत्पन्न होती है। इन आघात तरंगों द्वारा नियमित अत्यंत तीखी और तेज ध्वनि क्या कहलाती है? तो यह सोनिक बूम कहलाती है। अगला प्रश्न, ध्वनि की चाल माध्यम के डायस गुणों पर निर्भर करती है तो यह ताप पर, दाब पर, प्रस्थिरता इनमें से सभी पर निर्भर करती है। निम्नलिखित में से कौन सी आवाज़ सुनने में सुखद और उच्च गुणवत्ता की होती है? तो कौन है दोस्तों? संगीत। अगला प्रश्न, कॉन्सर्ट हॉल और सिनेमा हॉल की छतों को कैसा बनाया जाता है ताकि ध्वनि को परावर्तन के बाद हॉल के सभी कोनों तक पहुंचाया जा सके? तो इसे वक्रीय बनाना चाहिए। निम्न में से कौन सा माध्यम के घनत्व में किसी ध्वनि तरंग के एक संपूर्ण दोलन में लगने वाला समय है? तो कौन है दोस्तों? आवर्तकाल, ऑप्शन बी। यदि ध्वनि तरंग का तरंगदैर्ध्य 100 मीटर है तो इस तरंग की तरंग संख्या कितनी है? तो इसकी तरंग संख्या 0.01 प्रति मीटर है, ऑप्शन ए। सोनार एक ऐसा उपकरण है जिसमें डायस वस्तुओं की दूरी, दिशा और गति को मापने के लिए पराश्रव्य तरंगों का उपयोग किया जाता है। तो कौन है? पानी के अंदर। पराध्वनिक तरंगों के संबंध में इनमें से कौन सा कथन गलत है? तो गलत कथन कौन है? पराध्वनिक तरंगें दोषपूर्ण स्थानों से वापस परावर्तित नहीं होती है, ऑप्शन बी जो गलत कथन है। जिस तरीके से मस्तिष्क किसी उत्सर्जित ध्वनि की आवृत्ति की पहचान करता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे पिच कहा जाता है।
अगला प्रश्न, डायस एक ध्वनिक अनुवाद है जो कंपन में होने पर नियत स्वरमान पर गूंजता है, तो कौन है? स्वरण द्विभुज है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा ध्वनि तरंग की विशेषता नहीं है? तो यह है घनत्व। प्रतिध्वनि सुनाई देने के लिए स्रोत और परावर्तक के बीच लगभग डायस की दूरी होना चाहिए, इसमें सत्रह मीटर की दूरी होनी चाहिए। ध्वनि स्वर का तारत्व निर्भर करता है, तो यह उसकी आवृत्ति पर निर्भर करता है। एफएम से जो संकेत ऊर्जा प्राप्त होगी वो डायस ट्रांसमीटर बैंडविड्थ में वृद्धि के साथ होगी, तो वह है बढ़ेगी। अगला प्रश्न, रेडियो प्रसारण रिसीवर में सबसे सामान्य तौर पर उपयोग होने वाला डिटेक्टर है, तो कौन है? एनवलोप डिटेक्टर है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, एक सोनार में मौजूद मुख्य उपकरण क्या है जिसका उपयोग पानी के नीचे मौजूद वस्तु की दूरी, दिशा और गति का पता लगाने के लिए किया जाता है? तो कौन है? ट्रांसमीटर और डिटेक्टर। अगला प्रश्न, धातु ब्लॉकों में डायस का पता लगाने के लिए अल्ट्रासाउंड का उपयोग किया जाता है, तो यह दरारों और दोषों का। अगला प्रश्न, ध्वनि डायस के बिना संचारित नहीं होती है, तो ध्वनि माध्यम के बिना संचारित नहीं होती है। अगला प्रश्न, डॉल्फिन, शिशुमार, चमगादड़ और चूहों द्वारा निम्नलिखित में से किसका उत्पादन किया जाता है? तो यह अल्ट्रासाउंड का उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न, चमगादड़ अंधेरे में किस प्रकार दिशा का पता लगाते हैं और अपना भोजन खोजते हैं? तो यह वे उच्च पिच वाली प्रासव्य चीख निकालते हैं जो किसी भी बाधा से टकराकर परिवर्तित होती है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, वाहनों में लगा निम्न में से कौन सा उपकरण वायु प्रदूषण को नियंत्रित करता है? तो यह है उत्प्रेरक परिवर्तक, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, ध्वनि का संचरण सबसे तीव्र किसमें होता है? तो इसका संचरण एल्युमिनियम में सबसे तीव्र होता है। निम्नलिखित में से कौन सा इंफ्रासाउंड का उदाहरण है? तो कौन है? पेंडुलम के कंपन।
कई आवृत्तियों के मिश्रण से उत्पन्न ध्वनि को डैश कहा जाता है, तो उसे आवाज कहा जाता है। अगला प्रश्न, लवण जल के विद्युत अपघटन के दौरान कौन सी गैस उत्पन्न होती है जो पॉप के ध्वनि के साथ जलती है? तो वह हीलियम गैस उत्पन्न होती है। धन्यवाद दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। अगर आपके इस वीडियो को pdf लेने के लिए मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए।